मस्कार, स्वागत आपके शेयर में और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे RRB ALP के expected cutoff के उपर तो PCM के उपर मैंने दो-तीन वीडियो में आज चुका हूँ आपने देखा होगा तो अब देख लीजिएगा अगर नहीं देखा है तो तो देखिए इस वीडियो में पूर जो ये वीडियो पुरा डेटिकेटेड होगा ये ALP आसिस्टेन लोगव पाइलट के स्टुएंट के लिए पूरा वीडियो डेटिकेडट है तो देकि सबसे बड़ी बात यह कि वह को पार्ट बी में अगर क्वालिफाइंग आपके आर है मांक्स तो सही है तो आप पार्ट एम में जो है जिसमें मेरिट बनेगी जिस पे आपका सेलेक्शन होगा क्योंकि अभी तो आपको लिए एक पिपर और बचा हुआ है मतलब आपको टीर 3 भी देना है तो आपको जो साइको टेस्ट है तो इसमें मैं आपको बताऊंगा कि सीबीटी टू के लिए आपके जो जोण वाईस अपने जिस जोण से अपलाई किया है आपके लिए सेफ इसकोर कितना होगा अगर आग्याव कर आज वी आ रहे हैं या अगर आज व्यांव आरहे आपको तो इतने मांक्स के बाद आपका हो जाएगा यह नाउनमालाईज मैं मै इतने माक्स अगर आपके हो जा रहे हैं बाद में थोड़ा बहुत कम हो तो कोई दिक्कत नहीं है आपका सेलेक्शन हो जाएगा तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करता हुआ वीडियो अगर चैनल पर नया है और पहले बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को और बहुत जगह मतलब एक है कि एलेक्ट्रिकल की है या तो मैं एक ही कट्वब बता रहा रहा हूं आई जाती सिर्श 65 टोटल विकेंसी है तो जो अन्रिजर्व कैटेग्री की जो कट आप जागी वो 52 जाएगी प्लस मैनस 3 आप ले सकते हैं इतना आप मान सकते हैं तो पूरा रेंज आप मान सकते हैं 49-55 तो इस तरह के से आप मतलब समझें तो अन्रिजर्व के अगर मीन वैल्यू अगर मैं बात करों 52 माक्स आपके तो बहुत च्छे हैं तो यह माक्स दिखिए अगर आपके ज़्यादा है तो बहुत ज़्यादा मतलब बैनिफीश्यल होंगे आपके लिए अजमेर की बात करें तो अजमेर वो जोन है जहां पर सबसे ज़्यादा कट आफ गए थी असे लोगों पाइलिट की तो एक हजार एक सो दस सीटे हैं टोटल सब तावन प्लस मानस थी इसकी कट आफ जानेक चांसेज हैं और सबसे ज़्यादा जो कट आफ जानेक चांसेज है वो अजमेर में ही है क्योंकि बहुत शुन को मतलब अजमेर की सोचते थे कि कट आफ कम जा रही है तो बहुतों ने इससे अपलाई किया था और इसलिए इसकी कट आफ जो है वो बहुत हाई गई है सीबिटी वन में यह बहुत हाई गई थी सिक्ष्टी वन गई थी इसकी अन्रिजर्व के टेगरी की 53 प्लस मैंस 3 OBC की जाएगी प्लस मैंस 3, ST की 43 प्लस मैंस 3 कट आफ जाने के चांसेज हैं एलावाद की बात पर रहें 4236 टोटल सीटे हैं और जफ्टी फाइफ प्लस मैंस 3, OBC के लिए 52 प्लस मैंस 3, SC के लिए 47 प्लस मैंस 3 और ST के लिए 43 प्लस मैंस 3 CBT1 में जनरल और OBC के कट-off में सभी कट-off में लगभग लगभग साथ से आठ नम्बर का जो गैफ था लेकिन जरूरी नहीं इस बार यह साथ से आठ नम्बर का गैफ हो तो आप मान के जलिए थोड़ा बहुत किसी किसी जोन में जनरल OBC के कट-off में बहुत ज्यादा गैफ हो गा लेकिन आप जिल्ए अए बार्ण नमबर यो आठ नम्बर इतना लंबा गैफ नहीं यहिं वाला है आप मान के चलिए हो सकता है चार पांच-चर इतनी नम्बर तक हो सकते हैं कहीं कहीं इक एक तो जो हे जो रहए यों वहीं पर भी हो सकता है 7–8 नब्रों का हो लगभग फ्लस मानस थी, SC की 42 प्लस मानस थी और HT की 38 प्लस मानस 3 कुट अभ जाएगी inhale बोपाल जो है 1110 सीटे हैं टोटल, unreserve category 55 प्लस मानस 3 OBC के लिए 50 प्लस मानस 3 SC के लिए 46 प्लस मानस 3 और HT के लिए 42 प्लस मानस 3 ये कुट अभ जाने की चानसेस हैं अब बात करते हैं भुवनेश्वर की, तो भुवनेश्वर में 2228 सीटे हैं, अन्रिजर्व के 53 प्लस मैनस 3 कॉट आफ जाने की चांसेज हैं, OBC के लिए 50 प्लस मैनस 3, SC के लिए 45 प्लस मैनस 3 और HT के लिए 41 प्लस मैनस 3 कॉट आफ जाने की चांसेज हैं, बिलासपुर के बात करें 1484 सीटे हैं और अन्रिजर्व के 53 प्लस मैनस 3 इसकी भी जानेक चांसेत हैं OBC के लिए 49 प्लस मैनस 3 SC के लिए 42 प्लस मैनस 3 और HT के लिए 39 प्लस मैनस 3 यहां की कॉट अफ जा सकती है चंडीकड के बात करें 1308 टोटल वेकेंसी हैं अन्रिजर्व के टेकरी के बात करें 56 प्लस मैनस 3 highly competitive सीट जो है आपकी जोन जो है OBC के लिए बात करें 51 प्लस मैनस 3 अब बात करते हैं चे लिए 161 सीट हैं टोटल अन्रिजर्व के लिए 502 प्लस मैनस 3 OBC के लिए 47 प्लस मैनस 3 SC के लिए 42 प्लस मैनस 3 और HT के लिए 38 प्लस मैनस 3 गोरखपुर के बात करें एक थाथ 681 सीटे हैं टोटल अनरिजर्व के लिए 54 प्लस मैनस 3 और OBC के लिए 49 प्लस मैनस 3 SC के लिए 45 प्लस मैनस 3 और HT के लिए 41 प्लस मैनस 3 तो यह हो गए हमारी गोरखपुर की और उसके बार बात करें गोहाटी में सीटे कम हैं 420 total सीटे हैं और आपकी जनल की जो cut-off की जाएगी वो 51-3 जाएगी और OBC के लिए 46-3 ST के लिए 41-3 और ST के लिए 37-3 जाने की चांसेज हैं जम्मों सेशने के बात में 357 total सीटे हैं और अनरिजर्व के टेगरे के लिए 52 प्लस मैनस 3 OBC के लिए 47 प्लस मैनस 3 SD के लिए 43 प्लस मैनस 3 और HD के लिए 39 प्लस मैनस 3 जाने के चांसेज हैं कोल करता की बात करें, 1,409 इतनी टोटल सीटे हैं, 53 प्लस-3 अन्रिजर्व के टेकरी के लिए, OBC के लिए 49 प्लस-3, SC के लिए 45 प्लस-3, and ST के लिए 41 प्लस-3, टोटल जो cut-off जाएगी जितनी चांसेज हैं, मालदा के बात करें, यह 01 सीटे हैं, टोटल, अन्रिजर्व के लि प्लस-3 अन्रिजर्व के लिए 49 प्लस-3, आपके लिए OBC के लिए 45 प्लस-3, आपके SC के लिए, और HD के लिए 41 प्लस-3, मजःफ़रवच प्रोट के बात करें, फोर 56 टोटल सीटे हैं, 51 प्लस-3 अन्रिजर्व के लिए, OBC के लिए 47 प्लस मानस 3, SC के लिए 42 प्लस मानस 3 और ST के लिए 38 प्लस मानस 3 पतना के बात करें 720 सीटे हैं 54 प्लस मानस 3 अन्रिजर्व के लिए OBC के लिए 49 प्लस मानस 3, SC के लिए 45 प्लस मानस 3, ST के लिए 42 प्लस मानस 3 ये टोटल आपकी जो cut off जाने चांसेज हैं राजची के बात करें, 2031 टोटल सीटे हैं, जनरल के लिए 53 प्लस मैनस 3, OPC के लिए 49 प्लस मैनस 3, SC के लिए 45 प्लस मैनस 3, SD के लिए 41 प्लस मैनस 3, और बात करते हैं, 33, 1, 33, टोटल पोश्टे हैं, 55 plus minus 3 इसकी cut off जाने कि चांसे जहां और जो सबसे ज्यादा zone में cut off जाएगी उन zones में सिकंद्राबाद भी आता है, तो 55 plus minus 3 उसके बाद OBC के बाद करें 50 plus minus 3, SC के बाद करें 46 plus minus 3 और HD के बाद करें तो 43 plus minus 3, cut of generic chances. बात करते हैं से लिए ओडिके, 534 सीटे हैं total, 51 plus minus 3 unreserved category के लिए, O, B, C के लिए 46 plus minus 3, S, C के लिए 42 plus minus 3, और S, T के लिए 39 plus minus 3, अब बात करते हैं last 31 पुरहन, 162 total सीटे हैं, 31 पुरहन में, और general category के लिए 51 plus minus 3, OBC के बात करें 47 plus minus 3 SC के बात करें 43 plus minus 3 और ST के बात करें 39 plus minus 3 इतने cut off जाने की चांसेज हैं तो अगर आपके marks अगर इतने बन रहे हैं या अगर एक दो नंबर अगर आपके आसपास भी हैं थोड़े से कम भी हैं तो कोई दिक्कत नहीं नॉर्मलाइशन होगा आपके marks बढ़ जाएंगे और जाहिर जी बात है जी साब से मैं बता रहा हूं कि सेकंड शिफ्ट में एक्जाम जो हुए हैं वो बताया जारा जैसे श्वन ने रिव्यू दिया था कि वो थोड़े से अच्छे आए हैं और अगर आपको लगता है कि रहता है सेंपल पर अगर टॉप हंडड़ या टॉप थाउजन उन अगर सेंपल लिए और सेंपल लेने के पाद उसकी एवरेज जो marks हैं अगर आवरेज मार्ट माल जीजे किसी दिन में किसी शिफ्ट में अगर एवरेज मार्स बनना 71 या किसी दिन बनना 61 तो जाहिर से बा ने जितने सेंपल इपन करता है तो अगर आपको लगता है कि आपका है तो जाहिर से बात यह सबीर होगा और उसमें आपको नर्मलाज्शन का अच्छा आ मिलेगा अपने प्रीमें देखा था नोलमनाजिशन का इफक्त कितना अच्छा अच्छा पुड़ा था मतलब बहु इजली स्कोर कर लोगा आप इजली सेलेक्ट भी हो जाओगे तो बहुत-बहुत धन्वाद इस वीडियो के देखने कि अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों जरू शेयर करिएगा और इस वीडियो को लाइक जरू कर लिए चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब स्काइब दर कर लिजिए तो बहुत बहुत दें